चलिए स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की वीडियो MANAGEMENT ACCOUNT से रिलेटेड है, जो कि हमारे सेमेस्टर पाँच b.com ऑनर्स में है। और सबसे पहले जानने की ये ज़रूरत है कि ये सब्जेक्ट ना हमारे ऑप्शनल में होता है, यानी इसके ऑप्शन में हमें एक और सब्जेक्ट्स दिया जाता है, कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है क्या दिया जा रहा है। MANAGEMENT ACCOUNT लेकिन हर कॉलेज में लगभग लगभग होता है। तो स्टूडेंट का क्या मानना होता है कि यार हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट तो पढ़ ही रहे हैं और अदर सब्जेक्ट्स भी हम पढ़ रहे हैं, तो MANAGEMENT ACCOUNT छोड़ दिया जाए। जो बच्चों की बहुत बड़ी गलती होती है, मैं आपको समझा दूं। जैसे कि मान लो आप सिंपल सी बात हम बात करें ना, तो आप b.com कर रहे हो अभी, राइट सर? ये तो पता ही हम b.com कर रहे हैं, वेदर प्रोग्राम ऑनर्स, ठीक है, b.com कर रहे हो। अब b.com के बाद आगे आपका रास्ता जो जाएगा, ऑब्वियस है कि आप b.com करने के बाद बहुत कम परसेंटेज बच्चे ऐसे होंगे जो कि छोड़ देंगे और वो आगे फर्दर जाएंगे। b.com करने के बाद आपके पास क्या आता है, पहले मैं स्टडी को कंटिन्यू कर लूं, दैट इज M.COM आ जाएगा। और क्या आ जाएगा सर, इसके आगे कुछ बच्चे कर लेते हैं एमबीए। और क्या आ जाएगा सर, इसके आगे बच्चे कर लेंगे CA. और क्या आ जाएगा सर, इसके आगे बच्चे कर लेंगे सीएस। और क्या आ जाएगा सर, इसके आगे बच्चे कर लेंगे सीएमए। और क्या आ जाएगा सर, इसके आगे बच्चे कर सकते हैं CFA. और क्या आ जाएगा सर, इसके आगे कर सकते हैं एसीसीए। और क्या आ सकता है, इसके आगे बच्चे कर सकते हैं या तो नेट एग्जाम की तैयारी या फिर जेआरएफ, है ना। तो ये मैंने मल्टीपल कुछ ऑप्शंस दे दिए हैं। अब मजे की बात यह है कि ये जितने भी यहाँ पे आपको दिख रहा है ये मल्टीपल ऑप्शंस, हर किसी में, जैसे M.COM दो साल का है, एमबीए दो साल का है, CA आपका जो भी टाइम लग जाता है, चार साल लग जाता है, इन सभी में आपको कहीं ना कहीं तो सर MANAGEMENT ACCOUNT, जो MANAGEMENT ACCOUNT है ये पढ़ना ही पड़ेगा। इन सभी में कहीं ना कहीं आपने MANAGEMENT ACCOUNT हंड्रेड परसेंट पढ़ना पड़ेगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो अब आपको डिसीजन लेना है कि आपको MANAGEMENT ACCOUNT लेना है या नहीं लेना है। अगर आप कॉमर्स साइड से फ्यूचर बनाना चाहते हो तो you have to taken management account आपको लेना है। देखो थोड़े टाइम का पेन है, मानता हूं मैं, थोड़े टाइम का पेन इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि आपको लग रहा है कि यार शॉर्ट ड्यूरेशन में कैसा रहेगा, नहीं रहेगा, शॉर्ट ड्यूरेशन में क्या रहेगा, तो आपको अभी फिलहाल के लिए लग रहा होगा कि शॉर्ट ड्यूरेशन में चल बच जाते हैं, लेकिन आगे आप जब इन कोर्सेज में जाओगे, सपोज आप M.COM में जाते हो तो आपको मिलेगा नहीं कोई ट्यूटर ना, क्योंकि काफ़ी बच्चे होते हैं जो बोलते हैं सर M.COM का ये सब्जेक्ट में हम मना करते हैं कि भाई नहीं, क्योंकि हमारा ये अब हर किसी का ये मानना होता है b.com पढ़ के आए थोड़ा सा एडवांस लेवल हो जाता है बस, और नथिंग एल्स, कुछ ज़्यादा नहीं है।
तो MANAGEMENT ACCOUNT क्यों इंपॉर्टेंट है वो आप डिसाइड करिए, क्या आप आगे फर्दर किसी में जाना चाह रहे हैं तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। रही बात सर सिलेबस क्या है, जो बच्चे MANAGEMENT ACCOUNT ले चुके हैं उनका सिलेबस, जिन्होंने नहीं लिया प्लान कर रहे हैं क्या करें उनके लिए भी ये बहुत छोटा-छोटा लिखा हुआ है, थोड़ा सा दिख ही नहीं रहा होगा मैं मानता हूँ, लेकिन आपका ये DU का एज इट इज सिलेबस मैंने कॉपी किया है, क्योंकि कई बार बच्चे को DU का सिलेबस दिखा देना और वो पूछते हैं सर ये वाला तो आपने नहीं बताया। देखो पाँच यूनिट है, पहला यूनिट इंट्रोडक्शन, दूसरा मार्जिनल कॉस्टिंग, तीसरा डिसीजन मेकिंग, चौथा बजटरी कंट्रोल और पांचवा हमारा आता है परफॉर्मेंस एंड मेजरमेंट, ठीक है ना। पहले जो यूनिट है बेसिकली ये यूनिट आप कह सकते हो थ्योरी का यूनिट है, ठीक है। सेकेंड यूनिट मार्जिनल कॉस्टिंग जो है इसमें दो चैप्टर बनते हैं, ऑलमोस्ट दो। सेकेंड यूनिट में कौन कौन से दो चैप्टर बनते हैं, एक एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग बनता है और इसके साथ एक बनता है हमारा पीवीआर। उसी के सारे ये पार्ट्स लिखे हुए हैं, बहुत ज्यादा मैं सब करके देखोगे marginal costing, absorption costing, break even analysis सब उसी का पार्ट है। तो मैं इसको दो चैप्टर में बांट दूँगा। तो अल्टीमेटली दो यूनिट में कितने चैप्टर हो गए सर, तीन यूनिट चैप्टर हो गए। हर एक यूनिट इक्विवेलेंट नंबर का रखते हैं, ये कई बार ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो जाता है, इस बात का ध्यान रखना। सर डिसीजन मेकिंग एक सेपरेट सिर्फ ये सिंगल चैप्टर है, ये एक ही चैप्टर है, that is decision making, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और आगे फ्यूचर में भी काम आता है। एमबीए लेवल पे तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब बेसिकली यहाँ पे दो चैप्टर है, स्टैंडर्ड एंड आपका बजट, बजट एंड स्टैंडर्ड, ठीक है, ये दो चैप्टर है। तो इसको दो चैप्टर में बांटेंगे तो अभी तक चैप्टर देखो कितने हो गए, एक चैप्टर, दो, तीन और एक ये चैप्टर चार, पाँच, छह चैप्टर हो गए। और सर सातवां चैप्टर परफॉर्मेंस रिस्पॉन्सिबिलिटी कॉस्टिंग है, सेवन चैप्टर आपका ये आ जाता है। तो अल्टीमेटली हमारा जो MANAGEMENT ACCOUNT का सिलेबस है ना, बहुत कंसाइज, बहुत छोटा सा सिलेबस है, जिसके अंदर हमें इतना एफर्ट नहीं लगाना और पेपर सिंपल आता है। सर बुक कौन सा लेना चाहिए इसके लिए, एम एन अरोड़ा बुक है, जो हर DU में एक ही बुक मैंने अभी तक तो देखा है रिकमेंडेशन करते हैं, एम एन अरोड़ा। और अगर मैं पढ़ा भी रहा हूं तो मैं बिल्कुल basically purely M N Arora book को ही फॉलो करता हूं मैं, क्योंकि जो आपके कॉलेज में चल रहा है, जो पैटर्न है वही चले तो बेटर है। अदर यूनिवर्सिटी वाला कोई बच्चा है तो वो ऑनलाइन मंगवा सकता है पढ़ने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और बेसिकली ये ना कॉस्ट का पार्ट होता है, कई यूनिवर्सिटी में कॉस्ट एंड MANAGEMENT ACCOUNT होता है या एडवांस कॉस्टिंग, तो उसी के अंदर ये पाँच छह चैप्टर और एड ऑन हो जाते हैं। DU के अंदर इसको एक पूरा सिलेबस बना दिया गया है, क्लियर। चलिए अब आगे चलते हैं सर। मैंने इसको कितने चैप्टर में बांट दिया है आपके सामने देखिए, मैंने इसको इतने चैप्टर में बांटा है टोटल मिला के साथ। सर पहला हमारा थ्योरी का चैप्टर है, ठीक है, और सेकंड की बात करते हैं हम्म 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 हम्म। चलिए, जो हमारा बजट एंड बजटरी कंट्रोल ये बांटा हुआ है स्टैंडर्ड, तो एक ये वहां पे ना थर्ड यूनिट था, यहाँ पे आपको बुक में चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर थ्री देखने को मिलेगा। मैं बुक के हिसाब से इंडेक्स लेके चल रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये है, तो इसमें दोनों में से सवाल पूछे जाते हैं एग्जाम में। इसके बाद अगला चैप्टर है एब्जॉर्प्शन, और ये इन दोनों को मिला के मैंने वहां पे एक यूनिट था, तो मैंने चैप्टर ही अलग कर दिया है ताकि आपको पता चल जाए कौन से यूनिट का है, ये भी बता दिया। अगर मैं आपको बजटरी कंट्रोल करवा रहा हूं तो du के हिसाब से ये थर्ड यूनिट है, किताब के हिसाब से ये सेकंड यूनिट है। अगर मैं आपको स्टैंडर्ड कॉस्टिंग करा रहा हूं तो du के हिसाब से सेकंड यूनिट है और वहां के हिसाब से थर्ड। तो वो थोड़ा बहुत किताब में और du ने यूनिट वाइज थोड़ा आगे पीछे हो रखा है, और लेकिन हम सिर्फ चैप्टर वाइज पढ़ेंगे, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलिए sir, cost profit volume PVR वगैरह होता है इसके अंदर, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो पीवीआर भी कह देते हैं इसको, और भी बहुत सारे नाम से हम जान जाते हैं। डिसीजन मेकिंग, डिसीजन मेकिंग एक बहुत इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है जिसके अंदर हम डिसीजन लेते हैं कि हम प्रोडक्ट को खुद बनाएं या प्रोडक्ट को बाहर से बना बनाया खरीद लें, करेक्ट। रिस्पॉन्सिबिलिटी कॉस्टिंग, ये एक छोटा सा चैप्टर है, मेरे ख्याल से चार से पांच क्वेश्चन है और समझना होता है तीन चार क्वेश्चन है, इससे ज्यादा है ही नहीं। तो ये बहुत छोटा सा, तो ये तो आपको एक घंटे में चैप्टर खत्म हो जाएगा। अब सर इसमें सबसे बेटर और सबसे ज्यादा फोकस्ड वाला चैप्टर कौन सा है जो कि हमें ध्यान देना है। ऑल्दो इसके अंदर सबसे मेन चैप्टर मैं मानता हूं कि स्टैंडर्ड कॉस्टिंग है, जिसमें ज्यादातर बच्चों को प्रॉब्लम आ जाती है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के अंदर, ठीक है ना। और इसी पे को ऊपर मैं ज्यादा फोकस भी करूंगा। जितने बच्चे ज्वाइन है, जितने बच्चे एनरोल हो चुके हैं, सभी बच्चों को प्री रिकॉर्डेड क्लासेस भी सारी मिल जाएगी और कुछ क्लासेस लाइव भी रहेगी। मैं हंड्रेड परसेंट लाइव की कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि ये सारे जितने भी है ना, मैंने बजटरी का, क्योंकि इंटरनल वगैरह में बच्चे परेशान होते हैं, तो बजटरी के बुक के भी क्वेश्चन और टेन ईयर के क्वेश्चन दोनों कर दिए हैं। स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस किए हैं मैंने, लेकिन टेन ईयर के नहीं किए हैं मैंने, ठीक है। एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग इसके बुक के भी सारे क्वेश्चन, टेन ईयर के भी सारे क्वेश्चन हो गए। प्रॉफिट वॉल्यूम बुक के भी सारे टेन ईयर ऑलरेडी पड़ा हुआ है। डिसीजन मेकिंग बुक के हो गए, टेन ईयर के नहीं कराए मैंने। रेलेवेंट कॉस्टिंग के सारे हो चुके हैं। तो ये सारा ना पूरा एक सिस्टमेटिक तरीके से बहुत अच्छे से रिकॉर्डेड फॉर्मेट में इलिस्ट्रेशन नंबर डाल वगैरह के सारी चीजें हैं। अब रही बात सर, मैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग पूरा का पूरा लाइव कराने वाला हूँ। अब आ, कुछ बच्चे जैसे कि कहते हैं कि सर ये वीडियो मैं दोनों जगह पे ही देता हूँ, आपको अच्छे से पता है, बहुत बच्चे जो मेरे से पढ़ रहे हैं यूट्यूब पे भी रहता है और वो भी रहता है। तो अभी यूट्यूब पे थोड़ा डिले आने वाला है इसका, थोड़ा अभी हम पहले फाइनेंशियल मैनेजमेंट के ऊपर फोकस्ड हैं और एक मेरा टैक्स जिनका ईआर है वो, तो यूट्यूब पे थोड़ा सा डिले होगा इसका। कोर्सेज के अंदर रिकॉर्डेड वीडियो बनी हुई है, वो देख के अपना फटाफट सिलेबस खत्म कर सकते हैं। और मार्जिनल जब हम स्टैंडर्ड कॉस्टिंग लाइव स्टार्ट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से और हमारे करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत एक important subject that is management accounting, और बच्चों को मेरे हिसाब से लेना चाहिए। लेकिन मैं आपके फ्रेंड सर्कल में पूछोगे तो बहुत बच्चों ने इसको ऑप्ट नहीं किया। जिन बच्चों ने ऑप्ट नहीं किया तो मैं पहले बता दूं इन जगह पे आपको प्रॉब्लम होगी। वो आपकी मर्जी है, देखिए आप लेना चाह रहे हैं नहीं लेना चाह रहे हैं, टोटल डिपेंड ऑन यू। मेरा काम बड़ा सिंपल सा है कि मैं आपको एक बार गाइड कर दूं कि आगे प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि आगे एमबीए करोगे, कैट के एग्जाम के किसी से करो, आईआईएम से करो, सी आपका एफएमएस से करो, किसी से करते हो एमबीए, उसके बाद आपको क्या होगा सर, आपको MANAGEMENT ACCOUNT पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। M.COM करते हो सर, MANAGEMENT ACCOUNT आएगा ही आएगा किसी सेमेस्टर में, और दैट टाइम पे फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। सी मैं मानता हूं कि अगर आपने पहले से प्रैक्टिकल सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है ना, उससे थोड़ा एडवांस आ जाए तो आप कर सकते हो, लेकिन अगर मान लो पहले से पहले बिल्कुल भी नहीं पढ़ा, न्यू सब्जेक्ट है, तो फिर आप नहीं कर सकते, तब आपको टीचर के हेल्प की जरूरत है। और you know very well के COLLAGE के अंदर प्रोफेसर या लेक्चरर है थोड़ा फास्ट करवाते हैं वो, तो बहुत बच्चों को उसमें प्रॉब्लम आ जाती है कि कैसे करना है नहीं करना है। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप करियर कॉमर्स के फील्ड में देख रहे हो तो आपको MANAGEMENT ACCOUNT LENA CHAYE। बहुत बच्चे परेशान थे, कंफ्यूज थे। जिन बच्चों ने अदर सब्जेक्ट ऑप्ट भी कर लिया है तो कोई बात दिक्कत वाली बात नहीं है, आप वहां COLLAGE जाके चेंज करवा सकते हैं। चाहे एसओएल का तो अभी खैर फॉर्म नहीं आया, रेगुलर वालों का आ गया तो रेगुलर वाले करवा सकते हैं। ये वीडियो इतनी सी थी, अब यूट्यूब के ऊपर वीडियो आ जाएगी। जिनको पहले से प्री रिकॉर्डेड इंटरनल वगैरह देखना है, इंटरनल वगैरह सारी चीजें करना है, वो आप कोर्स भी बाय कर सकते हैं। नहीं तो यूट्यूब जिनका इंटरनल वगैरह बोलते हैं सर हमारा हो जाएगा, वो यूट्यूब से भी पढ़ सकते हैं। कोर्स जिसको भी लेना हो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक, डिस्क्रिप्शन के अंदर सारी डिटेल, फ़ोन नंबर दे दूंगा, आप जाके ले सकते हैं। कोर्स का प्राइस बहुत मिनिमल रखा हुआ है क्योंकि आपके सेमेस्टर तीन के अंदर आप वहां पे डिस्कस करके डिस्काउंट कूपन लेके आप ले सकते हो, सारी बातें वहां पे डिस्कस है। तो होपफुली आपको मेरा इस वीडियो का मेन पर्पस ये था कि जो MANAGEMENT ACCOUNT नहीं ले रहे हैं वो MANAGEMENT ACCOUNT ले लें, ये पर्पस बिल्कुल भी नहीं था कि आप जाके कोर्स खरीद लें, ठीक है। तो मेरा एक गाइड करना काम था। अब देखिए आप अपना फैसला, अपना डिसीजन खुद ले सकते हैं। जो मैंने बताया कि इन इन जगहों पे आपके यूसेज होने हैं, शायद एक दो और प्रोफेशनल कोर्सेज रह गए होंगे तो उसके अंदर भी यूसेज होता है ये, तो आगे आपको दिक्कत ना आए। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा, आप समझ पा रहे होगे कि MANAGEMENT ACCOUNT की क्या इंपॉर्टेंस है और क्या नहीं है। तो चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। आपको अच्छा लगे और वीडियो आपको हेल्प करता है तो यार आप सब्सक्राइब वगैरह मैं देखता हूँ कि नहीं करते हो, नहीं करते भी हो भाई, सब्सक्राइबर देख भी रहे हैं और बहुत सारे बच्चे नहीं भी करते हैं, तो मैं तो यही कहूँगा सब्सक्राइब करिए अगर बेनिफिट हो रहा है आपको तो, अदरवाइज तो चल ही रही है दुनिया, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय।